अम्बे स्थिल्स, माथी चड़दै, अगी बड़दै अम्बे सिमेंट, हम्रो कर्वा, हम्रो पहिचान विस्वास, हाइटेक सिमेंट को वी वांट, वी वांट, एबिसी नमस्कार, सूचना संप्रिक्षण का लागी मात्र होईना सामाजिक उत्तरदाइक तो का लागी बनी प्राइम स्टोरी मा स्वागत्छ, मा रोहन स्रेस्ट यस पटक को बर्खामा, मुलुगभर बाडी रपहिरोले धिरेको जिहान लियो हजारों को ठिवास करायो, बाडी ले गाउं का गाउं चुर्लून मड़ुबाउं दा सबैको ध्यान प्रकृतिको त्यो निर्ममतामा टक कर्ड़ियो आयको बाडी अहिले गई सक्यो, बाडी को कहाली लाग तो ध्वन्च अहिर्न अप्रवावित छेत्र नाई पुगनो परछा यस पटक हामी प्रकृतिको विध्वंग्शा स्रमेटन बर्दिया पुग्याउं विड़े तरको बिहाल राज्य भीहिंता को स्तेती हामी ले महसूस करेओं काठवांड मा संकलन गरेको लत्ता कपडार रकम सैथ हामी बर्दिया आनी का थियों बुदबार अपरानना काठवांड बाट बर्दिया लायक हामी बिही बार जिसमिशे मां बाक एको समसेर गंज पुग्याउं समसेर गंज मां पूल भासी एको थियो बासी एको पूल बाट यात्रा संभव थिये ना तेसेले राप्ती नदी मां ह्यूम पाइप राखेर डाइबर्शन बनाई एको थियो डाइबर्शन मां माल बहाक ट्रोक भासी एको रहे छा पाज गंटा देखी स्वई ट्रोक का कारण महेंद्र राजमार्ग मां यातायात अबुरुद्ध थियो नजीके सस्त्र प्रहरीको एक जथा सायरिक अभ्यास गई रहे कुथियो यात्रु अलपत्र थिये ट्रोक हटाऊना सरकारी समेंत्र को चास्व देखिये ना आमीले ग्रिये सचिव सुरे सिल्वाललाई इस्तितिको जान करी गरायों उनले क्याई बेर मां आमीलाई संपर्क गरे 15 मिनेट मां बाटो खुलाउने आश्वासन दिये उनले भनेको जण्डे एक गंटा फची बाटो खुलेओ यहटा ट्रक को अब्रोध छिचोलना ग्रिये सचिवला हार गुहार गरनुपने राज्ये समेंत्र प्रती यात्रुहरू अवाक थिये बरदिया पुगियों बाडीले निम्त्यायको बरबादी सडक में देखियो गुलरिया नजी के रहेको नव लाखे पुल बाडी को कारण बास्ची एको थियो नाइट बस तेहीं रोकियो खेत को बाटोपनी राद बरी को बर्सा को कारण हिलाम में रहे छा काटपन्ड बाट लगेको लत्ता कपडा प्राक मा लोड गरेरा हमी पद नहा होई कियों बाडीले बिदोम्स मच्चायको छेत्र मद्दे एक गाविश हो पद नहा बरदिया को सदर्मकाम गुलरियार लगायत का अधिकाम सठाउं सरलक्के निलूला जहें गरिस मात्येको बवैको असली रूप उसम घाट मा देखना पायों नदिले मोड लियेको इस्तान पहिले देखिन न थियो अहिले गुम्ती प्रस्ट देखिने गरी नदिले जमिन काटे को छ संचालन मा आयेको 29 दिन में जोलूंगे पूल को अपसेस मात्र बांकी छ जोलूंगे पूल को एकातिरो को खंबा सूते को छ पतनाहरा सतर्मकाम बर्दियात था नजिकेको बजार सानो स्रीलाई जोडने पुराने ही मात्देम डूंगा फुनह संचालन मा आयेको छ यो कुस्मा गाटो यो गाट हो दै आमी बाडी ले अति प्रभावित बनायेको छेत्र पुक देशों पतनाहरा केसेकरि बनियाद भार लगायत का छेत्रहरू अति प्रभावित छेत्रहण बाडी का कारणनेगरदा ती ठाउं ओर समा पोगना का लागी यातायात को प्रयाप्त सुभिदा छाईना दूंगा ने एक मात्र सुभिदा बने कोछा तर त्योपनी अतिनत कस्टा कर बने कोछा जांडे एक किलोमेटर यात्रा गरीश सके परची पैदल यात्रा गरीश ही जंगल होँदे होदे जेन तेना डूंगा को माध्देम बाठ बाड़ी पीडे छेत्रा और मा पुगी रहेका चन जसतासो जीबन गुजार ना मानी शुरू बाद दे चन उनियरू राज्य को परखाय मा रहेको आमिले बुजे का चन ठब द्रिश्य आमे तेहां पुगी पुगी पुच्ट्य पाणी शुरू गाटको सोरूपने बिगरिये कुछा डूंगा मा चण्ना का लागी हम्मे हम्मे परदाचा ज्यान जोखिम मा छावनने गुजरे डूंगा चण्नु परदाचा चण्नु को विकल पछाईना डूंगा पल्टियो बने पोडिन जाननेले मात्रे ज्यान जोगाउन सक्षन। डूंगा तरे पची लत्ता कपडा रानिपूर का अगुआ हरुको जिम्मा लगाएरा अमी गाउती रहानियों। सामुदाईक बन ओदै गाउतरफ जती गयो उती बड़ी पिडा नजी की ले गयो। घर का ठाउमा तिरपाल का टेंड थिये। कतिपे ठाउमा घर को नाम निशान देखिन देखिन देना थियो। मानी सरू बदकिये को घर का भगना बसेश खोतली रहे का थिये। कोई घर को पुन निर्माण मा पनी बेस्त देखिन थे। पदनहामा अक्सर संचार माद्देम पुक देनान। हिमाले टेलिविजन को क्यामरा देखे पची मानी सरू उत्चुक देखिन थे। आपनो पिडा सारा संचार ले देखनेर स्वयक थपिने उनियर को आसा थियो। रानीपुर की अस्टूर्नी थारू को बाब एस्ते बन थियो। घर गुमाएकी पात छोरी की आमा अस्टूर्नी आपना छोरी देखामदेई पिडा को पहड फोक न थालीन। मुर तो एक्थल लुगगना हो नाइ खाल ही बो एक्थम्यक्सीलाई दो भौजिकतर यह रो एक ताक दोर ना हो खायना बनाइना न अचाओ हो यह रो यह गाउ में से पके के पैठ्छे के गुदी कि लो तो काई पार्थ खाब अब कोटो कुछ हो नाइ कम समझ से भा पानी आ पीडा रात मा जने थपीने गरदा छा बाड़ी का कारण लामखुट्टे को सक्रियता बढ़े को छा शर्पको सल बलाहाथ एस तो बेला जने बढ़ने गरदा छा उखर माउलो गर्मी उस्ते छा अधिकामस घरमा बिजुली बत्तिको लाइन काचिये को छा मानी सरू तिरपाल मुनी जसों तसों सूते का बेटीन चन अमिले लोटन थारूला बेटें। उनको मील थियो, मील बाड़ी ले बगायो, मीलला बेवस्तित गर्ना रिन मा लिएको 55,000 पनी बाड़ी ले बगाया चा बाड़ी को बच्रपात खेपे का लोटन ले आपनो पी मैले 50,000 हो हजूर, एक ठाव बाटा 40,000 हो, निर्धन संस्था बाटा 40,000 निकाले को हजूर, और यो यूनिक नेपाल बाटा 10,000, गरेरब 50,000 निकाले को हजूर. तियो पईशत पाइंडे पोका पार रहे हैं गवार मा राखने बाते हैं? अच्छो जोला मैले आव घर चाहीं जानना की भने रा मैले सोचे थी हैं, और ते चाहीं जोला त्यांगे थी हैं, ते से में राखे रा मैले थी हैं. लौटन का चिमे की सुरेश आट वर्षका बै, आफनो घर मा बाड़ी पशे पची उनी बात नकला लागी चिमे की डिली राच ओडेल को गर तरपा दवडिये, उच्छो ठाव मा रहे को पोडेल को गर पनी एक एचिनमा डूबयो, बात नकला लागी उनी पोडेल को रूक मा थी सर्पा थियो, छोएको बास गारी मा न्यावरी मुसर गोमन सर्पा लड़े को देखे, जिबन मरण मा पुगे पची सर्पा को पनी डर लाग दो रहे नाचा, इनी एसे बांचन। लागे ना? अनि बांचन। रूख मा क्या कैंदेखे होता निली? शाप वास्त थिला बनाता? थारू में वानना पनी वनजा। थारू में भांप रहा है, दमला सपो रहे? और कौन कौन रहा है? दिखा धमला तो कौन सपो होए न वर्यासे लारता है अधिया हमला सपन नेमरे से लड़ी, ख्यातार साप लड़ी तिमी बसे को रुख को माती चाहें, न्यावरी मुशारा सवर पर लड़ी दाती हो? नाइ कोता ता? बास मात बास कोता थी हो? पच्छू पस्चिम पटी को जा तिमी बसे को नजी के? सवर पर न्यावरी मुशारा लड़ी दाती हो? अनि तिम बसे को रुख माती? रुख इस्तानिय चुडा मडे रिजालको गहर को पनी अभ भगना बसे समात्री बाकी चाह बाडीले सिर्मतिलाई जीवन मरणको दोसादम पुराई दियेको चाह उनको उपचार चितोवन भरतपुर्मा बही रहेको चाह शेनाले उप्तार नगरेको बहे जाने जाने अभस्तार है चाह बाडी बरवादी रा बियोग समझिये पची चुडाबणी को मन ठामी न सके ना उनी बक्कानी ये गरीब को घर मा इस्वरले जने परिचा लिन्चा बन्छन मुक्त कम्या सिबिर को द्रिश्चेले तेस्ते बन्छा केई मुक्त कम्यालाई सरकाले बवाई नदी चेवमा पुनरबास को बेवस्ता गरेको थियो अहिले मुक्त कम्याको बास गुमेको छा गास गुमेको छा उन्हेरू 48 गंटा बन्दा बड़ी रुखमा चड़ेरा ज्यान जोगाई ती रुखका टुपा तिरफनी सर्पहरू गुडुल किये का थिये सराणको मरण सर्पले पनी गर्दो रहेने चा उन्हेर लाई समझा देई डर लागछा अब आमेटा खर को भीटा बाने अन्हेर बाड़े आँछा यको चोती बगाईर लग छा अब येटी खेरे टामरे ये रासान एको शमस्या छा खाने जामले छाई ना बाड़ी ले बिनास निम्तायर गएको छा फेरी पनी बाड़ी आउने त्रयास कायमे छा बचे का घरमा पनी बाड़ी ले माटो जम्मा गरी दियेको छा अन्ना उम्रिये रा जमरा जस्तो बनेको छा भीजे को अन्ना लत्ता कपडा इलोरा मरे का पशुपंची का कारण बातावरण दुरगंद मये छा महा मारी फैले ने जोखिम उच्च छा देरे जस्तो को अबा घर बनने छाई ना बवयका हरलाई पनी मरमत सम्मार गरने चतारो छा बिद्याले भवन को समेत बिहाल छा खासमा बरदिया के बिहाल छा बवय उरले रा गाउपस्ता स्तानियले जयान जोगाउने बहेक किही सोचना सके ना बाड़ी बाड़त जयान जोग्यो तर जयान को सुरक्षा को गयरंटी अजय छाईना येजो बाड़ीले जयान लईजाला भनने त्रास्थियो अहिले पेट भर्नन पायर जयान जयाने होकी भनने चिनता छा भकारी मा धान छैना लगावने कपडा छैना जिन्दगानी त्री पाल मुनी खुमची एको छा पिड़ी थरू कुने राज्य का नागरिख होनकी आदीम काल का मानव छुट्याओन मुस्किल छा संकट मा परिकबेला राज्य को भोमिका प्रवाव कारी होन पर छा प्रवाव छेत्रमा पिड़ी थरू को पिड़ मरका सुनी दिने राज्य सम्यंत्र को भस्तले हामिले देखना पाये नौँ येसे विशय मा था प्रशंग जोडने छाँ तर यो ब्रेक बचे अंबे स्थिल्स माथी चड़दे अगी बड़दे अंबे सिमेंट हम्रो करवा हम्रो पहिचान विश्वास हाइटेक सिमेंट को वी वांट वी वांट एबिसी ब्रेक पचे पुन अस्वाक चा तबै प्रायम स्टोडी मा हनोंच राजहामी बर्दियामा बाडी पचे को बेहाल मा क्यांदरे छाँ बर्दियामा बाडी ले करती छेती पुर्यायो भन्ने यकिन छाइना बबई नदी फेरी पनी गाउ पस्तै न भन्ने ग्यारेंटी पनी छाइडा सरकारले भोमी हीन हरुलाय नदी किनार मा राखे दियेको थियो नदी मा तटबंद भने ठिये ना बनावने ठोस्योजना पनी सुनियेको छाइडा कुन बिला बबई मा पानी को सथा बढ़छ रकति बिला गाउ मा धावा बोल्छ ठेगान साइडा नदी आज पासका छेत्र जहीले पनी बाडिको जोखिम माई होंचन सरकारी विग्य हरुलाय यस्ता कुराको ज्यान नभायक पनी भईडा राज़ले नदी किनार मा बसुबास नगर न भन्दैना बसुबास का छेत्र पनी तोगदैना ना करिको ज्यान जो गाउने कुने योजना पनी बनाऊ दैना यो है रो बरदिया राष्ट निकुनच इस्तित परेवा उडार नजिक बाचा बबाई नदी फुटेको थियो बबाई पूल को वारीर पारी पठी बाचा नदी फुटेको हो पारिपठी दोईठाउमा फुटेको नदी मगरा गाडी बनिया भार होदै पदनाहा फुगेको थियो पूलको पारिपठी फुटेको नदी बगनाहा तर्फा हानियेको थियो नदी फुटेका कारण बनिया भार पदनाहार बगनाहामा छेती भायो अपर्तियांसे धुरूपमा तीब्रगतीमा आयको बाडीले पुरियायको छेतीको एकिन लेखा जोखाचाईना मानी सरू लख कार्चन नदी नफटीकेन गायको भाई कता कती छेती पुरियां उथिव भन्ना सकिनना कमतीमा पनी सदर मुकाम गुलरिया तहस नहस हुन्थियू नदी फुटे को ठाउमा गिटीर ढूंगा को थुप्र लगाउना थालिये को छा बबय नदीमा थोरे मात्र पनी पानीक बहा बड़े पुना बस्तिमा बाडी पस्ने निस्ची जस्ते छ तेसेले बाडी प्रभावित छेत्रक का मानी सरू को छटपठी कम हुन सकेको छैना कुला भदकिये काले जमिन सुखा बंदे गायको छा किसान हरू कुला मर्मत करना जुडे का सन। बर्दी आजे लाड़ छेत्रमा दुईका पुर्वसभासत एबं पुर्वराज्य मंत्री दिश्चन थारू बाडी प्रभावित छेत्रमा भेटिये उनले बबय नदीमा ततकाल तटबंद न गरिये तथा बाड़ी प्रिद को उचित बेवस्तापन नभाई अज थुलू संकत निमतिने जनाये। सरकारको तवर त रिका पती उनले असंतत निमतिने लिए प्रिद को धुणुण। दुष्ट पनी बेक्ता गरे। दुष्ट पनी बेक्ता गरे। दुष्ट पनी बेक्ता गरे। बियोगले बर्बादी मात्रे निम्तियाओ दैना मानव सम्मंदलाई पनी जोडने गर्दाशा। राजेले कही न गरे गुणासु जहां तही सुनिये पनी छिमेकी आफंतर सोहेगी होरली गरेको गुण कहीले न भुलने बाडी पिडित को भनाई थिय। भायको अन्न लत्ता खपडार घर बगाये पची बाडी पिडित होरली छिमेकी गाउर विध्यालाई मा आस्रेलिये कथिये। छिमेकी काउकाले उनी होरलाई वचा आका थिये। बोलदए नमलने होर कुछ सम्मंध पनी बाडी का कारण सुद्रिये को थिय। संपरकमा नाओने अभंध हरू समेतले सोधी खोजी थाले का चन, बाडि का कारण समंद हरू स्तापिद भय का सन, जिनदे नजिने का हरले समेत सहयुग पठाय का चन, आमी पनी बिविना स्वहगी हरले पठाय को सहयुग सहीत बाडि पिडि छेत्र पतनाहा पगे का छी, रोजगार बेवैसाई हुरली जम्मागरीकु द्रकम राष्टे फोटो पत्रकार सम्हली जम्मागरीकु लताखपडा पोखराका सिच्या सेवी बावुराम पंतर त्रिभवन सर्माकु शक्रियतामल संकली द्रकम सहित हमी रानी पूर्पुगे का थियू। फामिले 300 किलो लता कपडार एक से पोइंटीस कुइंटेल चामल एक कारिक्रम का भीज बाडी पिडितलाई अस्थांतरन गरेऊ। रहात अस्थांतरन कारिक्रम मा बोल देई पदनाहा गाविशक अप्पिर्वा अदक्ष्य पूर्ण सर्माली सरकारलाई जगजगाई दिन संचार मातिम संग आगरह गरी। अस्थांतरन गरेऊ अस्थांतरन गरेऊ। सहयुक संकलन करता होरले बाडी पिडित का लागी थप सहयुक जटाउने पताई। सहयुक प्राप्त हुदा बाडी पिडित को मुहारमा अलिकती भायपने उज्यालो छाउँ थिय। जब आउने हरू बाडी समझाँचन आन जिरिंग भायराउने करताशा। बाडी पिडितोरली नदिक कटान मेंतन गरी आफोर को जिबन रा जमीन जगाउना सरकार संग आगरहा गरे कसन। आप देश का जुन सिरी भागना पसें दाजिवाई दिरिवेने भाय पनी। हामी नेपाली एक हूं, हामी एक परिवार हूं। रहा हमीले एक कार काला शंकर परदा खरी। आमीले आपनों परिवार समझे रहा। शॉईग गणूपर सा। रहा हमीले दिले आपनों चम पाले रहा संबा। आमीले बरह सर्णिय शंपुना जाम गजनु परसा बालने हामील लागिया। पोकरामा आमीले शिच्छिटर जी को सवग पायक सी। आमीले अभयान चवाईयों, हामीले साथी बाने अबनेओ। बबै नदीमा बने को जोलूंगे पुल का कारण पतनाहामा चहल पहल रात्तेई बात्तेई बबै नदीमा बने को जोलूंगे पुल्पनी भत्कियों घर्पनी बगायों खुशी एकई पटक सबय लुचियों पदनाहा को पिडा चिचोल दे हमी बनिया भार्पगयों बनिया भार्पगये पची बियो को थब बेदना देखना हमी बीवस थियों बाड़ी पहिरो ठ्याम्माई रोक न शकिनना त्यो सवैलाई था आछ तर यसता प्राक्रितेक बीपत मा श्यती नियुनिकरण गर्ने उपाय भने अपनावन शकिन छा नुदिकिनारमा बलिया त्रटबंद मात्रे बनावने हो भने नदेले खेती योग्या जमीन कटान करना पाउं तैना माना बस्तीमा पशेर बितन्डाव मत्चाउन बनी सकते ना बाडिले घर बगाउंदार को बनाउन शकियला तर खेती योग्या जमीन बगाय पचे त्यहां फेरी अन्य उपजाउन शकिनना किसान को प्राण जोगाउने भूमी जोगाउन सरकारले की उपाय करला आगामे देन मा बर्दियाको पदनाह गाविशमा बाडिले श्रीजना करेको बवंडर आजहामीले प्रस्तोत करें यसताई हालत अन्य गाविशमा बनी छाँ ती शेत्रको पिडापनी ख्रमस्र देख दर्शक ब्रेंद सामाजिक उतर दाई तोशेत को पत्रकारी ताम हामी निरंतर समर्पीत रहिडाने छों। प्राइम स्टोडी बातों विदावन चान छों। नमस्ते। प्राइम स्टोड़ प्राइम स्टोड़ प्राइम अभी पर्देख अंबे सिमेंट हम्रो करवा हम्रो पहिचान विष्वास हाइटक सिमेंट को We want, we want ABC!